नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो एक बार फिर से डीओपी फिनेकल से रिलेटेड एसबी ऑर्डर के बारे में होने वाली है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं क्या हम लोग किसी भी जो हमारी नेशनल स्मॉल सेविंग स्कीम है उसको री इन्वेस्ट कर सकते हैं किसी और नेशनल सेविंग स्कीम में या फिर उसी नेशनल सेविंग स्कीम में थ्रू एजेंट, वो भी सिर्फ Withdrawal form जो हमारा SB सेवन है उसका यूज़ करके। क्योंकि आपने देखा होगा जब भी आप जो है री इन्वेस्टमेंट या फिर कोई भी इन्वेस्टमेंट करते हैं थ्रू SAS agents, तो आपको या तो बैंक के चेक की ज़रूरत होती है या फिर जो हमारा पोस्ट ऑफिस का चेक होता है सेविंग्स अकाउंट का, उसका यूज करके ही आप दोस्तों SAS agents के थ्रू अकाउंट को ओपन करा सकते हैं। इसके अलावा SAS agents के थ्रू अकाउंट ओपन कराने के लिए मैक्सिमम ट्वेंटी थाउजेंड तक कैश की लिमिट रखी गई है। उससे ऊपर का कोई भी अकाउंट हो तो आपको दोस्तों उसके लिए या तो पोस्ट ऑफिस सेविंग्स अकाउंट का चेक चाहिए होगा या फिर बैंक का चेक चाहिए होगा इन्वेस्टमेंट के लिए। तो क्या हम लोग इस इन्वेस्टमेंट को, जो हमारी री इन्वेस्टमेंट होगी, उसको हम लोग Withdrawal form के साथ में SAS agents के साथ ओपन करा सकते हैं? अगर दोस्तों ओपन करा सकते हैं तो क्या-क्या कंडीशंस होंगी, तो चलिए डिटेल में देखते हैं कितनी अमाउंट का हम लोग उसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। मैं कृष्ण सहरावत एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel postinfoandfun पे। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे ये एसबी ऑर्डर है, इसको इशू किया है to all head of circles. Subject में देख सकते हैं आप regarding reinvestment of maturity value of national small saving scheme in the same और in the other national small saving scheme. तो यहाँ पे दोस्तों बता देता हूँ कैसे क्या प्रोसीजर फॉलो करना है जब आप इसको, अ, SAS agents के थ्रू अकाउंट को ओपन करेंगे। तो देखिए मैंने आपको रूलिंग के बारे में बताया है कि कोई भी न्यू इन्वेस्टमेंट आप करेंगे SAS agents की तो आपको या तो पीओएसबी चेक की ज़रूरत पड़ेगी या फिर बैंक की ज़रूरत पड़ेगी, बैंक का जो चेक होगा। उसके अलावा आप सिर्फ अगर कैश में करना चाहते हैं तो कैश में सिर्फ बीस हज़ार रुपये तक की ही कैश लिमिट को रखा गया है। उससे ऊपर के जो भी ट्रांजैक्शन होगी आपको जो है पीओएसबी चेक या फिर बैंक चेक का यूज़ करना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर आपका कोई भी एनएससी, केवीपी या फिर ऐसी कोई भी नेशनल स्मॉल सेविंग स्कीम में अगर आपका कोई अकाउंट है और आपका वो अकाउंट मैच्योर हो चुका है, उसको दोस्तों आपने री इन्वेस्टमेंट कराना है थ्रू एजेंट, वो भी Withdrawal form का यूज़ करके, तो आप उसको दोस्तों अलाउड किया गया है, आप उस ट्रांजैक्शंस को कर सकते हैं। तो दोस्तों क्या कंडीशन रहेगी? तो दोस्तों सबसे पहले आपके पास जो है पोस्ट ऑफिस का सेविंग्स अकाउंट होना चाहिए, क्योंकि ऐसे अकाउंट्स के लिए दोस्तों जो मैच्योरिटी वैल्यू होगी वो आपकी पोस्ट ऑफिस के सेविंग्स अकाउंट में ही ट्रांसफ़र होगी और बाद में जब री इन्वेस्टमेंट करेंगे तो उसी सेविंग्स अकाउंट से आपको जो है Withdrawal लेना है, Withdrawal form SB सेवन का यूज़ करके। तो सबसे पहले इसमें जो पोस्ट ऑफिस का सेविंग्स अकाउंट है उसको मैंडेटरी किया गया है, आपके पास पीओएसबी का सेविंग्स अकाउंट होना चाहिए।
सेकेंडली दोस्तों, जब भी आप जो है क्लोज़र करेंगे तो क्लोज़र करते टाइम पे आपको देखिए यहाँ पे बताया गया है कि जब भी आप एक्विटेंस पोर्शन में लिखेंगे तो वहाँ पे आपने लिखना है credit maturity value into my post office savings account, वहाँ पे सेविंग्स अकाउंट का नंबर लिखना है और डिपॉजिटर के यहाँ पे साइन लेने हैं। और दोस्तों यहाँ पे डायरेक्टली जो यहाँ पे अथॉरिटी दी गई है वो सिर्फ जो हमारे एस सी एस एजेंट्स हैं उनको दी गई है, वो चाहे वो उसके घर से ही सारे डॉक्यूमेंट्स को लेके आ सकते हैं। डॉक्यूमेंट्स में दोस्तों वो उसका जो पासबुक रहेगी या फिर जो भी N S C K V P के सर्टिफिकेट्स रहेंगे जो मैच्योर हो चुके हैं वो लेके आनी है। अकाउंट क्लोज़र का फॉर्म लेना है एस बी सेवन ए, और जो न्यू इन्वेस्टमेंट करनी है यानी कि जो री इन्वेस्टमेंट करनी है उसका अकाउंट ओपनिंग फॉर्म लेना है, पेइंग स्लिप लेनी है और Withdrawal form साथ में लेना है एस बी सेवन वो, और पोस्ट ऑफिस का जो सेविंग्स अकाउंट खुला है उसकी आपने जो है उसे पासबुक ले लेनी है। उसके बाद ये सारे डॉक्यूमेंट्स जो है हमारे जो एजेंट्स होते हैं वो लेके काउंटर्स पे आएंगे। काउंटर्स पे सारे जो है पहले क्लोज़र की प्रोसेस होगी। क्लोज़र की प्रोसेस में मैंने आपको बताया है कि जो हमारा एस बी सेवन ए होगा क्लोज़र फॉर्म, उसमें एक्विटेंस पोर्शन में डिपॉजिटर ने लिखना है credit maturity value into my savings account, वहाँ पे सेविंग्स अकाउंट का नंबर भी डालना है। तो जो हमारा S B seven withdrawal form है उस पर भी मेंशन करना है फॉर री इन्वेस्टमेंट, जिस भी स्कीम में इन्वेस्ट करना है वो स्कीम का नाम यहाँ पे आएगा in lieu of closed account number, जो भी प्रीवियस अकाउंट दोस्तों क्लोज हुआ है वो अकाउंट नंबर यहाँ पे लिखना है। फॉर रुपीज़, कितने रुपीज़ का अभी इन्वेस्टमेंट करना है वो, थ्रू द एजेंट, उस एजेंट का यहाँ पे नाम और उसका जो भी एजेंट आईडी होगा वो यहाँ पे उसने लिख लेना है और उसके बाद में यहाँ पे डिपॉजिटर के साइन करने हैं। तो ये सब फॉर्मेलिटीज़ करने के बाद काउंटर पीए को सारे डॉक्यूमेंट्स हैंड ओवर कर देने हैं और उसके बाद वो दोस्तों उसका जो है वो अकाउंट को ओपन कर देगा, वो भी withdrawal form S B seven का यूज़ करके जो हमारे एस सी एस एजेंट्स होते हैं उनके थ्रू वो अकाउंट को ओपन कर सकता है। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं क्या-क्या जो है लिमिट दी गई है, कितनी अमाउंट का वो इन्वेस्टमेंट कर सकता है। चलिए उसके बारे में डिटेल में देख लेते हैं। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे बताया गया है नोट में, the in reinvestment can be made either for the amount equal to less than या फिर up to maturity value credited, यानी कि आपका जो भी अकाउंट मैच्योर हुआ है उसकी जो भी मैच्योरिटी वैल्यू है तो वो मैच्योरिटी वैल्यू या तो उसी मैच्योरिटी वैल्यू तक का आप जो है री इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं या फिर उससे कम अमाउंट का ही आप री इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं Withdrawal form का यूज़ करके थ्रू एस सी एस एजेंट्स। अगर उससे ज़्यादा अमाउंट का आप री इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो फिर आपको अगर एस सी एस एजेंट्स का यूज़ करके अकाउंट ओपन कराना है तो आपको या तो पोस्ट ऑफिस के सेविंग्स अकाउंट का चेक लाना पड़ेगा या फिर बैंक अकाउंट का चेक लाना पड़ेगा।
और दोस्तों, इसमें सेकंड कंडीशन है कि जो री इन्वेस्टमेंट होगी, वो उसी सीआईएफ के अंडर होनी चाहिए जो क्लोज़ हुआ है, यानी कि जो अकाउंट आपका क्लोज हुआ है, उस सीआईएफ जो उस अकाउंट की सीआईएफ थी, उसी न्यू सीआईएफ से ही आपका नया इन अकाउंट जो होगा, वो री इन्वेस्टमेंट होगा, वो अकाउंट ओपन होना चाहिए। उसके बाद में दोस्तों जो थर्ड कंडीशन है वो ये है कि जो री इन्वेस्टमेंट आप करेंगे, ये आपको उसी दिन करनी है जिस दिन आप दोस्तों उस अकाउंट को क्लोज़ करेंगे। यानी कि जो आपका अकाउंट मैच्योर हो चुका है, उसी दिन आपको जो है मैच्योरिटी सेविंग्स अकाउंट में ट्रांसफ़र करनी है और उसी दिन आपको जो है री इन्वेस्टमेंट करनी है through S C S agent withdrawal form S B seven का यूज़ करके। ये नहीं है कि आपने आज अकाउंट को क्लोज़ किया है और आप री इन्वेस्टमेंट कल या उससे किसी और दिन आप करना चाहते हैं Withdrawal form का यूज़ करके through S C S agents, तो ऐसा नहीं हो सकता। आपको सेम डे ही ये अलाउ किया गया है, जिस दिन आपका अकाउंट क्लोज होगा उसी दिन आपको जो है री इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी, अगर आप सिर्फ Withdrawal form का यूज़ करके एजेंट्स के साथ में आप अकाउंट को ओपन कराना चाहते हैं तो। तो और दोस्तों मैं आपको एक और पॉइंट बताना चाहूँगा कि ज़रूरी नहीं है कि आपने जिस स्कीम का अकाउंट क्लोज़ किया है उसी स्कीम में दोबारा से ही री इन्वेस्टमेंट करके ही आप एस सी एस एजेंट्स के थ्रू अकाउंट जो है वो ओपन करा सकते हैं। अगर आप चाहें तो किसी दूसरी स्कीम का भी यूज़ कर सकते हैं। मान लीजिए आपका एम आई एस का अकाउंट क्लोज़ हुआ है तो आप अगर एन एस सी में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं उसी दिन थ्रू एस सी एस एजेंट, तो आप दोस्तों स्कीम चेंज करके दूसरी जो स्कीम है नेशनल सेविंग स्कीम उसमें भी आप अकाउंट को ओपन करते हैं, तो आपको उसी में इन्वेस्टमेंट करना है, ऐसा मैंडेटरी नहीं है। तो सिर्फ जो मैच्योरिटी वैल्यू है उसको रेस्ट्रिक्ट किया गया है, मैच्योरिटी वैल्यू तक ही अमाउंट को आप री इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। दोस्तों ये थी कंडीशंस जब आप कैसे री इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं through S C S agents withdrawal form का यूज़ करके। तो इस जो भी हमारा ये एस बी ऑर्डर है इसको ज़्यादा से ज़्यादा सर्कुलेट करें, क्योंकि अगर ऐसे कस्टमर्स आपके पास आते हैं कि सिर्फ एस बी सेवन का यूज़ करके आपको जो हमारे अकाउंट्स हैं उनको क्लोज़ करके और Withdrawal form का यूज़ करके आप जो है अकाउंट को दोबारा से री इन्वेस्टमेंट कर दें, तो आपको उनको डिनाई नहीं करना है, ये प्रोसीजर आपने फॉलो करना है। तो चलिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सर्कुलेट करें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।